हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त Ankur Gahlot, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Ankur Gahlot photography में। दोस्तों आज हम Godox की फ्लैश के साथ में Godox का Trigger कैसे कनेक्ट करते हैं इसके बारे में जानेंगे। तो आइएगा दोस्तों देखते हैं। तो दोस्तों देखिएगा यहाँ पे ये मेरा Godox का XPRO Trigger है, ये Godox का XPRO Trigger है और ये मेरी Godox की V860 second Canon के लिए ये फ्लैश है। तो इन दोनों को मैं आपस में कैसे कनेक्ट करते हैं तो आइएगा दोस्तों देखते हैं इसको। तो दोस्तों पहले क्या काम करते हैं, पहले हम Trigger को जो है अपना रीसेट कर लेते हैं। इस Trigger को मैं यहाँ से ऑन कर लेता हूँ। इसको मैंने यहाँ पे क्लिक करा और क्लिक करने के बाद में ये जो दो बटन है, एक ये वाला बटन है, एक ये वाला बटन है, तो इन दोनों बटन को हम एक साथ प्रेस करेंगे। तो मैंने दोनों को एक साथ प्रेस करके होल्ड रखा तो यहाँ पे रीसेट का बटन आ गया। अब मैं इसको सेट कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने ये वाला बटन दबाया, ये वाला मैंने बटन दबाने के बाद में यहाँ पे हमारा ये वाला जो है ये इस तरीके का मेन्यू आ गया। अब इस तरीके के मेन्यू आने के बाद में अब ये जो है मूड पे, तो इसके जो फंक्शंस के बारे में मैंने दोस्तों पहले एक वीडियो बनाया हुआ है, तो इसके जो क्या क्या फंक्शन है, ये कैसे काम करता है, इसके बारे में आप डिटेल में आप जो है मेरे पिछले वीडियो में देख सकते हैं। तो पहले की जो मैंने Godox Trigger के लिए जो मैंने वीडियो बनाई है उसमें आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये हो गया। और इसको ऑन करने के बाद में अब हम क्या काम करते हैं, हम अपनी जो Godox की ये मेरी फ्लैश है इसको ऑन करते हैं। तो मैं यहाँ से इसको Godox की फ्लैश को ऑन कर लेता हूँ। तो दोस्तों इसको मैंने ऑन कर लिया। इसको ऑन करने के बाद में एक ये बटन है और एक ये वाला बटन है, तो हम इन दोनों बटनों को जो है एक साथ प्रेस करके इसको रीसेट कर लेते हैं फ्लैश को। तो दोस्तों ये हमारा फ्लैश जो है रीसेट हो गया। रीसेट होने के बाद में मैंने फ्लैश के फंक्शंस के बारे में भी एक वीडियो बनाई हुई है। Godox की V860 second flash जो है ये Godox की V860 second C flash है। इसके फंक्शंस के बारे में भी मैंने पहले वीडियो बनाई हुई है, आप उसमें उस वीडियो को भी देख सकते हैं कि Godox की फ्लेक्स जो फ्लैश है, इस फ्लैश के फंक्शन कैसे कैसे वर्क करते हैं। तो दोस्तों आइएगा मैं यहाँ पे आपको दिखलाऊँ। तो हमें इन दोनों को आपस में कनेक्ट करना है। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे ये अभी मैं आपको दिखलाऊँ, ये यहाँ पर ETTL आ रहा है, तो ETTL आ रहा है। अभी क्या करना है, हमें ये वाला क्लिक करना है बटन। अब यहाँ पे क्या है कि ये आ गया मास्टर, एक बार और प्रेस करेंगे ये आ गया अब स्लेब पे, ठीक है। तो हमें जाना है ऑफ कैमरा फ्लैश, यानी कि Trigger को फ्लैश के साथ में कनेक्ट करना है। तो अब ये जो नेटवर्क का जो आइकन आ रहा है, यहाँ पे ETTL लिखा हुआ है, यहाँ पे मास्टर लिखा हुआ है, इस पर जाएंगे हम एक बार फिर इसको स्लेव करेंगे। अब क्या है कि हम इस वाले पे इसको जो यहाँ पे आइकन आता है ये नेटवर्क का एक तरीके के नेटवर्क है, यानी कि ये नेटवर्क काम करता है वायरलेस का। तो वायरलेस नेटवर्क के थ्रू ये स्लेव का बटन है, तो फ्लैश में हम फंक्शन रखेंगे स्लेव का। और ये जो है Trigger को हम जो है ऐसे ही रखेंगे यहाँ पे नॉर्मली। तो मैं इस पर क्लिक करके देखता हूँ फायर के लिए। तो दोस्तों देखिएगा ये जो है फ्लैश हमारा फायर हो रहा है। तो दोस्तों ये फ्लैश हमारा फायर हो रहा है और यहाँ पे हम जो है हमारा यहाँ पे ये M लिखा हुआ है। देखिए दोस्तों ये अभी मैनुअल मोड पे है, तो हम मैनुअल भी इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों हमने क्या करना है कि हमें कैसे पता पड़ेगा कि ये मतलब अब ये कनेक्ट तो हो गया है, बट मुझे अपने ऑफ कैमरा फ्लैश इसको यूज़ करना है और Trigger से ही मैं फ्लैश की सेटिंग कैसे कर सकता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे क्या काम करना होता है, हमें अगर जैसे यहाँ पे जूम करना है, यानी कि जो ये TTL flash है इसकी जूम को हमें चेंज करना है, तो पहले हमें क्या करना होगा, पहले फ्लैश में ये जूम का जो फंक्शन है, जूम के फंक्शन को हम यहाँ पे अभी ये 24 है मैनुअली, मतलब ऑटोमेटिकली ये जब बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है 24 पे होता है। अभी क्या है कि हम इसको इस पर इस वाले बटन पे क्लिक करके ये फंक्शन सेलेक्ट करके अब इसको हम ये डॉट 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 mm पे कर देते हैं। तो अब ये क्या है कि अब ये काम करेगा Trigger के साथ में। मैंने यहाँ पे Trigger पे क्लिक करा, ये जूम सेलेक्ट करा मैंने, तो जूम का जो फंक्शन है इसको सेलेक्ट करने के बाद में अब मैं यहाँ से इसको घटा बढ़ा सकता हूँ। तो देखिएगा दोस्तों ये अब काम कर रहा है, इसलिए आप इसकी जो साउंड है इसको भी सुन सकते हैं। मैं आपको दिखलाऊँ इसका जो साउंड है, यहाँ पे मैं Trigger से चेंज कर रहा हूँ और आप इसका साउंड भी चेक सुन सकते हैं कि ये काम कर रहा है। मैं आपको यहाँ पे दिखलाऊँ, अगर आपको दिखाई दे, आपको फ्लैश के फेस पे देखेगा कुछ थोड़ा सा चेंज यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा आपको। यहाँ पे देखेगा, यहाँ पे जो जूम है ये जूम वर्क करता है। तो अभी मैं इसको चेंज करूँगा तो आप देखिएगा।
ये दोस्तों जूम का जो फंक्शन है ये अब काम कर रहा है। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से हम Trigger के थ्रू फ्लैश का जूम का जो फंक्शन है उसको मैनुअली हम सेलेक्ट कर सकते हैं। अब क्या है, अब मुझे ये मैनुअल है M, यहाँ पे देखिएगा ये मैनुअल है और इसको मुझे क्या है कि अगर मुझे ETTL करना है तो मैं इसको यहाँ से मैंने ये ऑफ़ कर दिया।
ETTL
अभी फिर मैंने अब ये देखिएगा दोनों में यहाँ भी ETTL आ गया, ये देखो यहाँ पे ETTL आ गया और यहाँ भी ETTL आ गया। और मैं दोबारा से इसको अब क्या है कि अब मैंने M पे कर दिया तो यानी कि मैनुअल हो गया। अब ये यहाँ पे मैनुअल हो गया। तो अब मुझे स्पीड चेंज करनी है तो स्पीड यहाँ पे फ्लैश में ये यहाँ पे आ रही है और यहाँ पे ये आ गया। तो अब मैं स्पीड को चेंज करने के लिए ये डायल को घुमाऊँगा और देखिएगा दोस्तों, जैसे मैंने यहाँ पे मैंने अब 128 की जगह मैंने स्पीड रख दी इसकी 1/16। तो देखिएगा दोस्तों यहाँ भी बाय डिफ़ॉल्ट वो ऑटोमेटिकली जो है मैंने इसमें Trigger में चेंज करा है तो यहाँ भी इसमें 1/16 हो गया है। और मैं इसको डायल के थ्रू इसको चेंज करना चाहूँगा, अब मैं 1/2 कर दिया तो देखिएगा दोस्तों यहाँ पे 1/2 हो गया है। तो इस तरीके से हम Trigger के थ्रू जो है फ्लैश में सेटिंग कर सकते हैं कि हमें किस समय क्या पावर रखनी है, कितनी पावर रखनी है, ज़्यादा पावर रखनी है, हाई पावर रखनी है। अब ये है कि ये 1/1 होगी, यानी कि इस समय अब ये 1/1 होगी, अब इस समय ये फ्लैश की फुल पावर होगी। तो अब ये फ्लैश की फुल पावर होगी। और अब यहाँ पे मैं इसको देखेगा, अब मैं इसको, अब ये 4 हो गया, तो अब यहाँ पे 160 128 पे मैं वापस लाया हूँ। तो अब देखिएगा पावर इसकी यहाँ पे 128 हो गया है। तो दोस्तों इस तरीके से हम बहुत इजी वे में हम आराम से इसको कनेक्ट कर सकते हैं अपने Godox के Trigger को Godox की फ्लैश के साथ में। तो बहुत अच्छे से काम करता है ये। तो दोस्तों इस तरीके से ईज़िली है। और ध्यान रखना दोस्तों, इसको जब भी आप कनेक्ट करना है तो जो फ्लैश में जो फंक्शन होना है, फ्लैश के अंदर जो हमें फंक्शन सेलेक्ट करना है, ये जो है वायरलेस का यहाँ पे आइकन आना चाहिए और यहाँ पे स्लेव का ऑप्शन होना चाहिए। अगर ये मास्टर पे होगा तो ये काम नहीं करेगा। अब जैसे ये ETTL हो गया तो अब ये क्या है कि अब ये काम नहीं करेगा। अब मैं देखो बटन दबा रहा हूँ इसका, तो अब ये काम नहीं करेगा। इसके लिए मुझे क्या करना होगा, मुझे वापस से अब जैसे ये जो फायर का है, बिजली का जो तरह ये जो निशान आ रहा है यहाँ पे, ये जो है अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे यहाँ भी स्लेव आ रहा है। तो दोस्तों कंफ्यूज नहीं होना है। अगर जैसे यहाँ भी स्लेव आ गया, देखो अभी भी काम नहीं करेगा। ये सिर्फ काम जो करेगा, यहाँ पर फ्लैश के अंदर जो है ये वाला आइकन जो है, ये टावर की तरह आइकन आता है। ये टावर की तरह जो आइकन है ये नेटवर्क वायरलेस का जो नेटवर्क है उसका काम करता है। तो यहाँ पे हम इसको फिर से स्लेव पे क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने स्लेव पे क्लिक करा तो अब क्या है कि हमारी फ्लैश जो है, अब हमारी फ्लैश फायर होगी। तो देखिएगा दोस्तों इस तरीके से ये काम करती है।
दोस्तों जैसा कि अभी हमने देखा कि Godox की फ्लैश को Godox के Trigger के साथ में कैसे कनेक्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बराबर वाले बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा, जिससे कि आने वाले वीडियो के नए नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल जाए। दोस्तों आप कमेंट करके मुझे बता भी सकते हैं कि फ़ोटोग्राफी के और नए टॉपिक पे या इस में क्या और हम इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं वीडियो के अंदर। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपना कमेंट मुझे ज़रूर दीजिएगा। मैं कोशिश करूँगा कि आपके कमेंट के द्वारा मैं चीज़ों को और इम्प्रूव करूँ और फ़ोटोग्राफी के जो आप नए टॉपिक्स बताएंगे उस पर मैं वीडियो बनाऊँ, आपके साथ में शेयर करूँ। तो दोस्तों अपना प्यार मुझ पर बनाए रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों।